अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम Units and Measurement का lect.6 स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि Class 11th का है। अब इसमें बच्चों हमने पुराने टॉपिक अगर आप देखें तो आप कॉपी में बिल्कुल नोट कर रहे होंगे और अच्छे से इसको पढ़ भी रहे होंगे। आज हम जो टॉपिक देख रहे हैं बच्चों, uses of dimensional analysis, dimension कैसा निकालते हैं वो क्लियर हमने इसको देखा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर तीसरा जो टॉपिक हम देखने जा रहे हैं, to find conversion factor between two system of units, यानी कि किसमें हमने units के बारे में देखा था बच्चों, आपको याद है, एसआई यूनिट और CGS यूनिट के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। अब एसआई और CGS में हमको क्या खास बात दिख रही है, भाई क्यों निकालना है ये बच्चों। एसआई और CGS फुल फॉर्म भी मैंने आपको बताया था, इसमें अब ज़्यादा टाइम देना नहीं है आपको, अगर ज़्यादा डिटेल देखना है तो पिछले लेक्चर्स आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब बच्चों जैसे डिस्टेंस, डिस्टेंस का मैंने क्या किया, एसआई यूनिट भी देखना है और CGS यूनिट भी हमको देखना है। अब बच्चों एसआई यूनिट में डिस्टेंस का यूनिट क्या होता है बोलिए, मीटर, और CGS में इसका क्या होता है बच्चे, सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन इसको अगर देखें हम मीटर से सेंटीमीटर में आराम से कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे अगर मैं कहा 1 मीटर कितना होता है तो आप बोलेंगे 100 सेंटीमीटर, तो इसका conversion factor तो अपने को मिल गया। यानी कि यहाँ पे हमको इसकी dimensional analysis देखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि डायरेक्ट हम 1 मीटर का 100 सेंटीमीटर बोल सक रहे हैं। लेकिन बात ऐसे आते हैं बच्चों वर्ड कि भाई जिसका हम यूनिट नहीं निकाल पाते तो उसको कैसा dimensional analysis कैसा निकालेंगे वो हम देखने जा रहे हैं। तो क्यों निकाल रहे हैं आपको समझ में आ गया, डिस्टेंस का है इसलिए आपको ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पर हम निकालेंगे बच्चों FORCE का। चलिए आइए FORCE का देखते हैं। अब बच्चों जैसे डिस्टेंस का हमने आराम से निकाल लिया था 1 मीटर इक्वल टू 100 <clears throat> सेंटीमीटर, तो इसी तरह से FORCE का हम देख लेंगे। FORCE में इसका एसआई यूनिट और CGS यूनिट क्या है बच्चों, आपको याद होगा, आपने पढ़ा है। एसआई यूनिट क्या है इसका, न्यूटन, और CGS यूनिट क्या है इसका, डाइन। तो बच्चों ये न्यूटन तो आपने सुना ही है FORCE का यूनिट, CGS में डाइन, ये डाइन शायद हो सकता है आपके लिए नया होगा यूनिट, लेकिन ये जिसका अगर मैं कहा कि इनका dimensional analysis कैसा करेंगे, तो यहाँ पर मैं अगर कहा कि भाई 1 newton equal to how much dyne, तो आपको बोलने के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी कैसा निकालना। तो बच्चों हम देखना पहले कि जैसे न्यूटन <clears throat> इसका formula हमने क्या देखा, Kilogram metre per second square. और डाइन में क्या हो जाएगा बच्चों, तो यहाँ पर हम डाइन में कह सकते हैं डाइन इक्वल टू ये किलोग्राम है तो ऐसा यूनिट में ये क्या हो जाएगा, ग्राम सेंटीमीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये हो गया। तो अब हम इसका dimensional analysis जब निकालेंगे तो हम किस तरह से निकालेंगे, आइए इसको देखते हैं। बहुत इजी है, थोड़ी खाली आप कंसंट्रेट करो बस, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ N newton equal to X dyne, इसको इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं। तो हम यहाँ पे फ़र्ज़ करेंगे एक न्यूटन कितने डाइन है, तो हम समझ रहे हैं कि भाई एक्स डाइन है, ठीक है। आइए हम इसके अब क्या करेंगे, dimensional analysis देखेंगे। ये वन वैसे ही लिख रहा हूँ मैं, अब इसका डायमेंशन लिखना है न्यूटन का, कैसे लिखेंगे इसका बहुत आसानी से समझ जाना, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है इसमें। एल एम टी ये लिख दिए, ठीक है। अब बच्चों देखो ये क्या है, लेंथ है, ये मास है और ये टाइम है, ठीक है। लेंथ बताओ इसके अंदर हम इस साइड ऐसा यूनिट ले रहे हैं और इक्वल टू के उस साइड सी जी एस यूनिट लेने वाले हैं, ठीक है। अब पहले हम ऐसा यूनिट का जिक्र कर लेते हैं। बताओ इसके अंदर लेंथ कौन सा है, लेंथ ये क्या है, ये मास है कि मीटर है, मीटर है, यानी कि ये लेंथ ये मीटर पे आता है, ठीक है। तो यहाँ पर भी ये लेंथ इसके ऊपर यहाँ कुछ भी नहीं है, इसका मतलब क्या है यहाँ पे वन। अब ये क्या है, मास है, मास ग्राम से निकालते किलोग्राम से, तो ये किलोग्राम, इसके ऊपर कुछ है क्या, नहीं है, तो ये वन। अब ये टाइम देखो बच्चों, सेकंड स्क्वायर, स्क्वायर नीचे है, इसको मैं ऊपर ला रहा हूँ तो यहाँ पर क्या लिखूँगा, माइनस टू, ठीक है। इसी तरह से एक्स डाइन की तरफ देखेंगे, अब आ जाएंगे यहाँ, ये एक्स फिर ब्रैकेट में ले रहा हूँ, अब इसका डायमेंशन ले रहे हैं एल एम टी। बताओ अब यहाँ देखो लेंथ किससे ले रहे, सेंटीमीटर वन, मास ग्राम से ले रहे, कुछ है नहीं है one, time second square, time इससे ताल्लुक़ रखता है लेकिन ऊपर ला रहे तो ये हो जाएगा माइनस टू, तो यहाँ पर ये वैल्यू हो गए। अब बच्चों याद रखना ये इसके अंदर ऐसा यूनिट की तरफ हम इसको क्या करते हैं वन, ये वन और ये वन, इसको नाम दे देंगे, इसको सफिक्स दे देंगे वन वन वन, और इसको भी सफिक्स देंगे ये टू, ये टू, ये टू। अब याद रखना एल वन ऐसा यूनिट के लिए, L two C G S unit के लिए ले रहे हैं। अब बच्चों मैं इस डायमेंशन को इस साइड ले रहा हूँ, इस साइड ले रहा हूँ, इसका मतलब ये एक्स रह जाएगा, ये मल्टीप्लाई में तो इसके डिवाइड में आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा बच्चों, L one M one dash T minus two one divided by अब फिर ले लेंगे L two dash M two dash T two minus two dash, ठीक है। तो बच्चों ये एस आई और ये C G S equal to क्या बच गया था यहाँ पे, <clears throat> एक्स बच गया था, ठीक है। अब इनको क्या करेंगे, L one L one L one L two को अलग कर देंगे, एम वन एम टू को अलग कर देंगे। कैसे देखिए, L one dash upon L two dash, ये एक ब्रैकेट में चला गया, दूसरे ब्रैकेट में M one dash upon M two dash, ये एक ब्रैकेट में आ गया। इसके बाद टी का ले लेंगे, टी क्या है, T one minus two upon T two minus two, ये ले लिए। इसके बाद इक्वल टू एक्स हो गया। अब बच्चों हमको इसको गौर से देखो, इसका formula ऐसा भी हो सकता है, कैसे, जैसे अगर मैं कहा A raise to M upon B raise to M, क्या होता है बच्चों, इसको हम बोल सकते हैं A upon B raise to M, ऐसे लिख सकते हैं। तो इसी तरह से हम क्या लिखेंगे, इनको भी कर देंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, बोलिए बच्चों जल्दी बोलो, ये पावर एक ही तरफ आ जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये इसमें L one upon L two का पावर क्या हो जाएगा, इस फार्मूले की बिना पे ये वन दोनों को एक है तो यहाँ पर एक बार ले लेंगे। इसके बाद फिर M one upon M two, इसका भी पावर, दोनों का पावर वन है, ये वन ले लिए। इसके बाद T one upon T two का पावर क्या लूँ, जल्दी बोलो, minus two equal to X ले लिए। अब बच्चों इसके बाद मुझे बताओ कि ये एल लेंथ है, लेंथ कौन सा है, एसआई यूनिट का। ये लेंथ का क्या है, सीजीएस यूनिट का। एसआई यूनिट में लेंथ कैसे लेते, मीटर से। सीजीएस में कैसे लेते, सेंटीमीटर से। अब ये मास है तो यहाँ पे लिख देता हूँ, आपको आइडिया समझ में आ जाएगा इसका। अब इसका यूनिट ले लेंगे लेंथ का, जो एसआई यूनिट में है। तो मैंने आपको बताया था बच्चों, एसआई यूनिट के अंदर, एसआई यूनिट में इसको किससे लिखते हैं, मीटर से लिखते हैं बच्चों, याद रखना। अब देखिए अब यहाँ लिख रहा हूँ मैं लेंथ, इसका ले लेंगे मीटर अपॉन सीजीएस में क्या होता है बच्चों, इसका सेंटीमीटर होता है, इसका पावर वन ले ले रहे हैं। अब ये मास है, मास का ऐसा यूनिट में क्या आता है यूनिट, केजी अपॉन सीजीएस में ग्राम, इसका भी पावर हम ले लेते हैं वन, नहीं भी लिए तो चलेगा लेकिन लेना है। टाइम का बच्चों एसआई यूनिट और सीजीएस दोनों में सेकंड ही है, तो इसलिए हम ले लेंगे S upon S to the power, यहाँ पे हम लेंगे minus two equal to X. ये एस और ये एस क्या हो गया इसमें कैंसल, तो क्या बच जाता है बच्चों यहाँ पे, दिख रहा है ना आपको अच्छे से। चलिए क्या बच जाएगा इसमें, ये कैंसिल कर दिए। चलिए अब यहाँ पर देखेंगे, अब बच्चों आपको पता है कि वन मीटर इक्वल टू कितने centimetre, hundred centimetre. One gram equal to कितना होता है बच्चों, थाउजेंड ग्राम। तो बच्चों यहाँ पर हम लेंगे वन किलोग्राम कितना होता है, थाउजेंड ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पर भी हम यहाँ पे जैसा ये formula हमने लिखा था, अभी हमने डायमेंशंस हासिल किए थे, इन डायमेंशंस के अंदर देखिए, अब बताइए वन मीटर यहाँ पे मैंने क्या लिख सकता हूँ मैं, हंड्रेड सेंटीमीटर। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे वन किलोग्राम तो क्या लिख सकता हूँ, थाउजेंड ग्राम लिख सकता हूँ, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पर भी वैसे लिखेंगे। आप देखिए वो डायमेंशंस को मैं चेंज कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं one metre equal to hundred centimetre divided by centimetre तो पहले से है तो सेंटीमीटर हमने लिख दिया। इसके बाद बच्चों किलोग्राम, एक किलोग्राम कितने का, वन थाउजेंड ग्राम का, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ one thousand gram upon, already gram पहले से लिखा है, और बच्चों वो सेकंड सेकंड हमने कट कर दिया था जिसके लिए वहाँ पर बचा वन और ऊपर ले रहे हैं हम minus two equal to X ले रहे हैं। अब बच्चों ये सेंटीमीटर ये सेंटीमीटर कैंसिल हो गया, ये ग्राम ये ग्राम कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर ये क्या बच गया, हंड्रेड मल्टीप्लाई यहाँ पे क्या बचा बच्चों वन थाउजेंड और one to the power anything यानी वन इक्वल टू, ये one to raise to anything है वन इक्वल टू ये एक्स हो गया। अब बच्चों यहाँ पर देखो कितने हो रहे हैं यहाँ पे, इन सबको प्लस करो, कैसा करते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, इसका मतलब मैं लिख सकता हूँ बच्चों एक दो तीन चार पाँच, कितना हो रहा है ये one lakh equal to X हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच, तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ बच्चों, ये one two three four five यानी टेन टू द पावर फाइव। तो ये मुझे क्या मिल रहा है बच्चों, ये x की वैल्यू मिल रही है। अब इसको हम लेकर आएंगे बच्चों इक्वेशन नंबर वन की तरफ। इक्वेशन वन क्या थी हमारी, one newton equal to x dyne. तो फिर से इसको लिख देते हैं one newton equal to x dyne. Now we can write here like this, one newton equal to ten raise to five dyne. तो इस तरह से इसका हम क्या कर सकते हैं, डायमेंशन <clears throat> conversion factor हम निकाल सकते हैं, कौन से कौन से यूनिट का, एसआई यूनिट का और सीजीएस यूनिट का। ठीक है, एक बार इसको फिर से देख लो और एक एग्जांपल लेता हूँ, थोड़ा बहुत भी कन्फ्यूजन है तो और क्लियर हो जाएगा। कन्फ्यूजन के कोई मसला ही नहीं है बच्चों, सीधा सीधा आप देखिए कि हमने यहाँ पे लिया one newton equal to x dyne लिया। इसके बाद हमने क्या किया बच्चों, ये न्यूटन ये दोनों भी FORCE के तरफ आते हैं। FORCE का तो आपको डायमेंशन मालूम है, नहीं पता है तो इस फार्मूले से भी हम निकाल सकते हैं। तो ये FORCE के हमने दो डायमेंशन लिख दिया, डाइन भी FORCE का है, न्यूटन भी FORCE का है। अब इसको हमने यहाँ डिवाइड में लाया, इन दोनों को अलग कैटेगरी में ले लिया, इस फार्मूले की बिना पे इन पावर को हमने एक कर दिया। इसके बाद बच्चों मीटर, इसका मीटर लिया और इसका हमने किलो, ये सब ये एसआई यूनिट के हैं इसलिए केजी लिया, और ये सीजीएस के इसलिए सेंटीमीटर और ग्राम लिए हमने। और टाइम तो दोनों के लिए होता है, सीजीएस और एसआई के लिए दोनों भी सेकंड होता है, इसलिए हमने वो लिख दिया। इसके बाद फिर बच्चों वन मीटर इक्वल टू कितना है, हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, one kilogram is equal to thousand gram. तो उसी को हमने उस डायमेंशंस में रख दिया, डायमेंशन में हमने रख दिया कि हंड्रेड सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर, थाउजेंड ग्राम, ग्राम, और ये वन लिख दिया हमने सेकंड सेकंड कट करके, इसलिए सेंटीमीटर और ग्राम कट कर दिए, ये हंड्रेड और ये थाउजेंड लिख दिया, multiply one equal to x, one to the power या one raise to anything is equal to one. ठीक है, तो यहाँ पर ये जीरो को मिला दिए और टेन रेस टू फाइव लाए, तो हमारे पास वन न्यूटन इक्वल टू कितना मिला बच्चों, एक्स डाइन मिला, one newton equal to ten raise to five dyne हमने ये प्रूव कर दिया। अब इसके बाद दूसरा हम इसको देखते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और लिख दीजिए। अब आ जाते हैं बच्चों WORK DONE पे। WORK DONE में इसका एसआई यूनिट क्या है, जूल, सीजीएस क्या है बच्चों, अर्ग। लेकिन इसको अगर हम देखें तो मैंने आपको ये बताया था कि इसको कैसे लिख सकते हैं, न्यूटन मीटर, और इधर हम बोल सकते हैं डाइन सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब बच्चों हमारे पास है one joule equal to how much erg हमें लिखना है, हमें निकालना है कि इसका conversion factor क्या हो सकता है। ठीक है, अब इसके हिसाब से मैं यहाँ पे लूँगा, हम इसको फ़र्ज़ कर लेंगे one joule equal to x erg फ़र्ज़ कर लेंगे और इसको इक्वेशन नंबर वन बोलेंगे। अब इनका डायमेंशंस हम लिख लेते हैं। आपको पता है बच्चों एनर्जी में मैंने आपको बताया था डायमेंशंस क्या होता है, ये वन <clears throat> इसका होता है बच्चों L one M one T one, जिसका हम सफिक्स तो हमने ले लिया, पावर क्या था इसके L two M one T minus two equal to, अब ये एक्स को वैसे लिखेंगे, आप दोबारा पुराना मेरा वीडियो देखो, उसके अंदर आपको एनर्जी में या WORK DONE में मैंने आपको डायमेंशन निकाल के बताया था, वो सेम वही लिख रहा हूँ। इसको सी जी एस में हम एल टू करते हैं, एम टू टी टू, इनके पावर भी सेम रहेंगे, L two M one T minus two. अब आ जाते हैं बच्चों, इस वैल्यू को इधर ला लेते हैं, तो यहाँ पर ये वैल्यू क्या बच गई, L one square M one T one minus two divided by L two M two one T two minus two equal to X, ये वैल्यू मिल गई। अब इनको फिर से जैसे पहले हमने किया इनको अलग कर लेंगे, अलग कर लेंगे, डायरेक्ट मैं इसको वैल्यू लिख दे रहा हूँ बच्चों, जैसे अभी जो मैंने एग्जांपल हल सॉल्व किया एल वन, ठीक है, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं L one upon L two to the power, दोनों का पावर एक ही है इसलिए टू ले लिया, डिवाइडेड बाय, फिर इसके बाद ले रहा हूँ M one upon M two, दोनों का पावर सेम है इसलिए वन ले लिए। इसके बाद T one upon T two, दोनों का पावर सेम है माइनस टू, इसलिए हमने लिया minus two equal to X. Same है बच्चों, ज़्यादा इसमें टाइम नहीं डाल रहा हूँ मैं। इसका एसआई यूनिट में लेंथ का क्या होता है बच्चों, आप बोलेंगे मीटर, और सी जी एस में लेंथ का क्या होता है सेंटीमीटर। पावर क्या है इसका टू। अब आ जाएंगे मास, मास का एसआई यूनिट कितना होता है, क्या होता है बच्चों, किलोग्राम, और मीटर में सी जी एस में क्या होता है बच्चों, ग्राम। और टाइम का तो हमको पता है एसआई यूनिट में और सी जी एस में सेम होता है, तो यहाँ पर क्या लेंगे एस अपॉन एस सेकंड है और पावर दोनों का एक है minus two equal to X ले लिए। अब बच्चों हमको पता है फिर से वही बात आ रही है, one metre, one metre equal to, तो यहाँ पर हम बोलेंगे बच्चों वन मीटर कितना होता है, one metre equal to hundred centimetre upon, इसके बाद सेम सेंटीमीटर को सेम लिख देते हैं टू the power to. इसके बाद बोलो बच्चों one kilogram equal to thousand gram, तो यहाँ पे लिख देंगे वन थाउजेंड ग्राम अपॉन ये ग्राम, इसको काटेंगे। इसके बाद सेकंड और सेकंड ये यहाँ पर क्या हो जा रहे, कट हो जा रहे, तो कट होने से यहाँ पर क्या मिला one to the power minus two equal to X. अब इसमें क्या कैंसिल होगा बच्चों, ये सेंटीमीटर ये सेंटीमीटर कटेगा, ये ग्राम ये ग्राम कट जाएगा, तो क्या बच जाएगा ये हंड्रेड का पावर टू, इसके बाद फिर यहाँ क्या बचा, वन थाउजेंड का पावर वन और वन रेस टू एनीथिंग यानी multiply one equal to X. तो बच्चों इसका पावर अगर करेंगे तो कितने ज़ीरो हो जाएंगे, तो हो जाएगा एन टू थ्री फोर, ये फोर ज़ीरो हो जाएंगे, मल्टीप्लाई ये कितने हैं one thousand equal to X. बताओ इनके ज़ीरो पूरे गिनो कितने हो रहे हैं, one two three four, one two three four five six seven. इसका मतलब कि यहाँ पर क्या हो रहा है बच्चों, कि क्या हो रहा है बोलिए, कितने ज़ीरो हो जा रहे हैं, टेन टू द पावर, ये सेवन ज़ीरोज हो रहे हैं तो पावर सेवन ज़ीरो दिए तो सेवन ज़ीरोज हो जाते हैं, पावर सेवन दिए तो सेवन ज़ीरो, पावर फाइव दिए तो फाइव ज़ीरो, ठीक है, इक्वल टू एक्स। अब इसका मतलब क्या हो रहा, वन जूल इक्वल टू कितने अर्ग हो रहे हैं, ten to the power seven erg हो रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम WORK DONE का हम निकाले। WORK DONE में भी सेम हमने वही काम किया बच्चों, याद रखना, सेम डायमेंशन हमने लिया इनका, डायमेंशन लेने के बाद फिर हमने इनको डिवाइड किया, इनको अलग कर दिया, अलग करके हमने इस तरह से लिखा। उसके बाद में फिर हम इनके units लिखे, इसके बाद इनके वैल्यू लिखे, इसके बाद फिर हमने क्या किया, सेंटीमीटर कैंसिल किया, इनके पावर के साथ लिखकर जो दो है तो इसके फोर ज़ीरो कर दिए, वन है तो कोई ज़ीरो नहीं बढ़ेगा, और ये मल्टीप्लाई वन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसलिए एक्स, इसीलिए हमने यहाँ लिखा ten to the power seven x. तो इसका मतलब वन जूल कितने का होता है, ten to the power seven erg होता है। ये आप याद रखना बच्चों। अभी भी आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए, इसके बाद का वीडियो जल्दी अपलोड करूँगा, आप इंतज़ार कीजिए और पढ़ते रहिए, सिलेबस का टेंशन ना लें, सिलेबस इंशाल्लाह हम जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
And how can.